तो फाइब बेस्ट स्मार्टफून अगर आपका वेड़ 25,000 है 25,000 के बज़र रीज में आप एक स्मार्टफून देख रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए तो बात करते हैं सीधा नंबर फाद की तो सबसे पहले बात करते हैं नौन चैनिस स्मार्टफून की मतलग बात करत ये दोनों स्मार्टफून बहुत ही ज़्यादा सही है लेकिन अगर डिजाइन लुक या कलर्स वाइस देखा जाए तो सैमसंग गलेक्सी M51 का डिजाइन कलर लुक को वगारा जादा सही है एस कंपैर्जन किया जाए सैमसंग गलेक्सी F62 से ठीक है इनमें प्रोसेस्टर द उनों की अपर देखने को मिल जाते है एंड ये 25,000 से नीचे दोनों स्मार्टफून देखने को मिल जाते है तो आप देख लिए अगर आपको सैमसंग गलेक्सी M52 से लगता है आप इस स्मार्टफून के और भी जा सकते हो लेकिन अगर मीरा बज़र 25,000 से नीचे होता दियान में रखना की डिजाइन लोग को जो है वो Samsung Galaxy A51 का ज़्यादा अपर आपको देखने को मिल जाता है तो भी अगर आप लेना जाता है तो आप ले सकते हो अगर आपको देखने हैं तो देख भी सकते हो आप ले सकते हो मैं बात करूं MI 10i की एंड मैं बात करूं Redmi Note 10 Pro Max की अगर मैं इन दोनों स्मार्टफून की बात करूं दोनों मैं आपको 120 रिफ्रेशर के साथ डिस्प्ले देखने को मिल जाते हैं लेकिन जो MI 10i है वो आपको 5G देखने को मिलता है लेकिन जो Redmi Note 10 Pro Max है वो आपक करनी है आप इजली नॉर्मी दोनों स्मार्टफून पे कर सकते हो कैमरा क्वाल्टी दोनों की बहुत ही ज़्यादा आप पर है कार कैमरा सैटप दोनों में देखने को मिल जाते है लेकिन Redmi Note 10 Pro Max जो है वो दस्ट प्रूफ है उसमें आपको IP53 रेटिंग देखने को मिल जाते जो कि सच में एक प्लस्मार्ट आ जाता है प्लस Redmi Note 10 Pro Max जो है वो सूपर एमलर डिस्प्ले के साथ आता है जो MI10i है वो IPS LCD के साथ देखने को मिलता है तो यह इनका कंपेरिजन है तो एक बार मैं आपको फिर से रिपीट कर देता हूं अगर आपको समझ में नहीं आया तो MI10i जो है वो आपको 5G देखने को मिल जाता है लेकिन जो Redmi Note 10 Pro Max है वो आपको 5G तो नहीं देखने को मिलता है लोग कि नहीं उसमें आपको सूपर एमलर डिस्प्ले मिल जाती है आपको 53 वाटर डॉस्ट रिजिस्प्ले डेटिंग देखने को मिल जाती है तो उसकी कुछ अपन बहुत ही जादा अपर है तो आप देख लिएना लिंक दोनों के दिये हुआ है जो भी आपको डिजाइन लुक वाज़ा चलगता है आप उसके और जा सकते हो आगे बात करते हैं नमबो थ्री की बात करो यह नमबो थ्री पर रखे है मैंने रियल्मी की और से स्मार्टफू उस प्राइज में मैंने फिर से रखे हैं यहार 2 स्मार्टफूं जो कि रियल्मी से आते हैं under 25,000 आपको नम नहीं देखने को मिल जाएंगे मैं बात कर रहा हूँ रियल्मी एक्स सेवन की और मैं बात कर रहा है रियल्मी एकस थ्री सुपर जूम की यह दोनों स्मार्टफू सब्सक्राइब तकड़ा जो कि साथ बेस्ट जो विल्मी एक्स फ्री सूपर जूम उसमें आपको फ्लैक्शिप प्रोसेसर देखने को मिल जाता है तो भी अगर आपने हाड़ कोर गीमिंग करनी है आप इजली नौमली कर सकते हैं को काड कैमरा स्ट डोनों स्मार्ट फून में देखने को मिल जाता है प्लस आपको 32 मेह एकसल की सेलफी दोनों में देखने को मिल जाती लेकिन आपको फ्रंट कैमरे में 4K आप्शन दोनों में नहीं देखने को मिलता है बेंट्री लाइफ, फूथ और नेमेज की अपपर ही थोड़ी सी देखने को मिलेगी दोनों स्मार्टफून में, तो ज़्यादा डिफ्रेंस बगरा नहीं है, ज़्यादा डिफ्रेंस यह देखने को मिलता है, कि जो Realme X7 है, वो आपको 5G देखने को मिल जाता है, एंड आपक डिस्पले देखने को मिल जाती, प्लस निया लॉंच हुआ है, डिजाइन लुक वगरा बहुत भी आ रही है, तो भी अगर आपका बज़र 25,000 से कम है, आपको Realme का ही स्मार्टफून चाहिए, तो आप देख लेना, अगर आपको फ्लैक्शिप पर सैसर चाहिए, आपके ल उनों के बाइं के लिंके जो है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दीये हूँ है, अगर आप टेच आउड करने चाहिए, और आपको एक कैमरे के अकॉर्ण लाइक स्मार्टफून चाहिए, व्लॉगिंग करना चाहिए, यूट्पी व्यूडिस करना चाहिए, बनाना यह तो लेनी है, अच्छी सेल्फी लेनी है, तो आप सभी के लिए परफेक्ट डील हो सकता है, वीवो वी टुएंटी, तो आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो, स्लिम एंड स्थालिस दिजान तो मिल जाता है, प्लस इसके कलर वगर आप बहुत ही ज्यादा प्यारे देखने को मिलता है, रेंबो शेर में एक आपको कलर देखने को मिलगा, अगर आप लेना जाते हैं, तो भाई वो ले लेना, माइनस पांट की बात करूँ, आपको 5G स्मार्टफून तो नहीं देखने को मिलता है, लेकिन कैमरा को ओल्टी बहुत ही ज्यादा सही है, प्लस इसके कैम नम्बो वन की बात करो, नम्बो वन पर यार मैंने फिर से रखे हैं, दो स्मार्टफून, अगर आपको डिफरेंट डिजान चाहिए, कलर वगारा भी आपको मैटर करते हैं, उसके साथ साथ आपको फ्लैक्शिप पर सैसर चाहिए, हाड़़गोर गेमिंग करने हैं, अपर अपर पर चाहिए, आपके लिए ये दोनो स्मार्टफून भी बहुत ही ज़्यादा सही होने वाले हैं, मैं बात करों IQ 003 की and मैं बात करों LG G8X की, ये दोनों स्मार्टफून आपको बहुत ही ज़्यादा सही लगने वाले हैं, मतलों आपको पसंद आएंगे यार देखने को मिल यह फ्लैक्षिप पूर साहर में जो की सैवन अनुमिटे टेकनोलजी के साथ पेस्ट तीन कलर में यह स्मार्टफून आता है लेकिन और इंज कलर में यह बहुत ही ज्यादा सूड़ गर तो आप देख लेना अगर आपने स्मार्रफून के और जाना आप जा सकते हो आगे बात करते है नुमबो वान पर याथ है यार घ् astrology 8X, अगर स्मार्टफून की बात कर आपको डुओल डिस्प्लेय देखने को मिल जाती है पस्सेज़र के बजट में मुल जाती है पहले इसका प्राइस जाता है जो कि बहुत ही तगड़ा हार्ड़कूर गेमिंग करने है इसली नॉमली कर सकते हो शेक्स जीबी रैम के साथ देखने को मिल जागा इसके डिस्प्ले क्वाल्टी बहुत ज़्यादा आपको आपको ओले डिस्प्ले दीखने को मिल जाती इसके स्पैसिफिकेशन वो चीज सच में मैटर करती है तो अगर आपको गेमिंग के लिए चाहिए सैल्फी के लिए चाहिए वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए चाहिए प्लस भई अगर आपको वाटरप्रूफ स्मार्टफून चाहिए लजी जी एडएक्स आपके लिए पोफेट डील हो सकता है अगर आपके लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ अगर आपने चाहूड करना है आप चाहूड कर सकते हो अगर आपने पर्चेज करना है आप पर्चेज भी कर सकते हो पच्छेस अजार के बजट वेंज में तो यार अभी मैंने आपको इतने स्मार्टफोन बता दिये, Samsung के smartphone बिता दिये, MIK भी बिता दिये, Vivo भी बता दिया, उसके बाद भी मैंने आपको IQ3 भी बता दिया, LG का smartphone भी बता दिये, जो भी आप लेना जाते हो, आप ले सकते हो, नौमली, ईजली ले सकते हो, सबी के बाइंक लिक में इन डिस्क्रिप्शन बोक्स में दि सब्सक्राइब करना, मिलते नाक्स्ट वीडियो में वीडियो को साथ, तेंक यू!